इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
HealthBest Tocobest Vitamin E चार शून्य शून्य I U softgel में विटामिन ई होता है, जो मजबूत प्रतिरक्षा और स्वस्थ त्वचा और आंखों के लिए महत्वपूर्ण है। हाल के वर्षों में विटामिन ई की खुराक लोकप्रिय एंटीऑक्सीडेंट बन गई है। ये ऐसे पदार्थ हैं जो कोशिकाओं को क्षति से बचाते हैं। कई लोग विटामिन के एंटीऑक्सीडेंट गुणों के लिए विटामिन ई की खुराक का उपयोग करते हैं। विटामिन ई की खुराक के स्थापित लाभ उन लोगों के लिए हैं जिनमें वास्तविक कमी है। विटामिन ई की कमी दुर्लभ है, लेकिन उन लोगों में इसकी संभावना अधिक होती है जिन्हें पाचन संबंधी समस्याएं और सिस्टिक फाइब्रोसिस जैसी बीमारियां हैं। बहुत कम वसा वाले आहार लेने वाले लोगों में भी विटामिन ई का स्तर कम हो सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, एक शक्तिशाली एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। विटामिन ई शरीर का प्राथमिक वसा में घुलनशील एंटीऑक्सीडेंट है। एक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में ये कोशिका को नुकसान पहुंचाने वाले मुक्त कणों से लड़ने में मदद करता है। मुक्त कण शरीर में ऑक्सीडेटिव तनाव पैदा कर सकते हैं, जो कोशिकाओं की समय से पहले उम्र बढ़ने में योगदान कर सकते हैं। दो, विटामिन ई त्वचा और प्रतिरक्षा प्रणाली को पोषण संबंधी सहायता प्रदान करता है। तीन, ये फॉर्मुलेशन विटामिन ई यानी कि डी अल्फा टोकोफेरोल के रूप में और डी गामा, डी डेल्टा और डी बीटा टोकोफेरोल प्रदान करता है। इष्टतम अवशोषण और आत्मसात का समर्थन करने के लिए इसे तेल आधारित सॉफ्ट जेल में पेश किया जाता है। चार, HealthBest Vitamin E gluten, गेहूं, डेयरी, खमीर, चीनी, कृत्रिम स्वाद, स्वीटनर, संरक्षक और रंग से मुक्त है और शाकाहारियों के लिए उपयुक्त है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।